आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं laddu gopal की एक सत्य घटना, जिसको सुनकर आपके दिल में भी laddu gopal के प्रति श्रद्धा, भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो ये सत्य घटना है वृंदावन की। वृंदावन में निधि जी अपने परिवार के साथ रहती थी। उन्होंने अपने घर में laddu gopal रखे हुए थे, जिनकी वो बहुत अच्छे से मन से, दिल से, भाव से सेवा करती थी। बड़ी आ, मतलब उनकी भक्ति थी laddu gopal के प्रति, बड़ा भाव था, बड़ा प्रेम था। और उनके साथ साथ वो bankebihari की भी भक्त थी। वो हमेशा bankebihari मंदिर में आया जाया करती थी, लेकिन बहुत वर्षों से वो laddu gopal की सेवा करती थी। वैसे वो वृंदावन की थी नहीं, लेकिन उनके हस्बैंड का ट्रांसफ़र हुआ था वृंदावन, तो वो चार पाँच साल से वृंदावन में ही रह रही थी। पहले वो laddu gopal की सेवा नहीं करती थी, लेकिन जब से वृंदावन आई थी तो ये तो bankebihari का प्रताप ही है कि जो वहाँ पे चला गया वो बिना laddu gopal की सेवा के, बिना bankebihari की भक्ति के रह नहीं सकता। अब उनका और उनके laddu gopal का इतना प्रेम हो गया था, इतना मतलब लगाव हो गया था उनको अपने laddu gopal से कि वो दिन रात laddu gopal की भक्ति में रमी रहती। दिन प्रतिदिन उनकी भक्ति बढ़ती ही जा रही थी। अब क्या हुआ, अब चार पाँच साल हो गए थे, अब इनके हस्बैंड का ट्रांसफ़र होने को हुआ। अब इनको बड़ा वो लगे, क्योंकि इनको इतना लगाव हो गया था ना वृंदावन से। वैसे भी जो कोई बताओ, अपन लोग कभी जाते हैं वृंदावन, अगर वृंदावन पहुंच जाओ ना तो सच में ऐसा लगता है कि यहाँ से जाए ना, बिल्कुल इतना मन लग जाता है। फिर तो वो इतने वर्षों से रह रही थी, चार पाँच साल से रह रही थी वृंदावन में, फिर तो उनका आ, मतलब उनका लगाव होना स्वाभाविक सी बात है। जब एक दिन के लिए जाओ और इतना मन करता है, फिर सोचिए कैसा उनको लगता रहा होगा। अब उनके हस्बैंड बोले कि अब तो मेरा ट्रांसफ़र होना ही है नेक्स्ट मंथ। अब उनका ट्रांसफ़र हो गया गुजरात, और उनके लाला तो थे अब वृंदावन के, वहीं से उन्होंने लिया और वहीं उनकी सेवा हो रही थी, वहीं उनको माखन में से सब कुछ वहीं का भोग लग रहा था। अब इनका ट्रांसफ़र हो गया तो अब जाना तो पड़ेगा ही, ऐसा तो हो नहीं सकता कि अब ये यहाँ रहें और हस्बैंड वहाँ रहें गुजरात में, ऐसे भी नहीं हो सकता क्योंकि बच्चे भी छोटे-छोटे थे। तो अब इनका ट्रांसफ़र हुआ, एक महीने हुए, नेक्स्ट मंथ इनको जाना हुआ गुजरात। अब ये bankebihari को गई प्रणाम करने, सब कुछ बहुत अच्छे से किया, उनसे प्रार्थना की कि प्रभु अब हम जा रहे हैं, लेकिन हमें बीच-बीच में बुलाते रहना अपनी सेवा में, अपने दर्शन के लिए, जैसे हर कोई प्रार्थना करता है वैसे ही इन्होंने भी किया। अब laddu gopal को लेके चली तो गई, गुजरात, लेकिन इनका मन ही ना लगे क्योंकि इतने सालों से ये वृंदावन में रह रही थी। हर हफ्ते इनका bankebihari का दर्शन करना होता था सब कुछ, और वहाँ की तो बात ही निराली है। वहाँ की भक्ति में तो जो भाव है वो तो कहीं है ही नहीं। वैसे तो हर जगह आप, ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ वृंदावन में ही जो भक्ति करता है वही भक्ति भगवान स्वीकार करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जहाँ से भी आप भगवान को पुकारोगे, जहाँ से भी आप भक्ति करोगे, भगवान हर जगह हैं। कहते हैं ना कि भगवान कहीं बाहर ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है, भगवान सबके हृदय में है। ऐसे ही आ, उनका भी था। लेकिन वही है ना कि इतने वर्षों से रह रही थी तो उनका भी मन नहीं लग रहा था, और उनके साथ साथ उनके जो गोपाल जी थे, जो laddu gopal थे, उनका भी मन नहीं लग रहा था, ये समझो। अब उनका वो जब भी उनको पूजा करने के लिए बैठती, उनकी सेवा करने के लिए बैठती, उनके चेहरे में ना वो जो मुस्कान रहती वो चेहरे में दिखती ही नहीं। अब वो लाला से अपनी प्रार्थना करती कि लाला ऐसे उदास उदास से क्यों लगते हो तुम, वैसे जो वृंदावन में जो तुम्हारा चेहरा खिला रहता था वो खिला चेहरा तो तुम मुझे दिखता ही नहीं है। अब मैं क्या करूँ लाला, अब तो अपन को यहीं रहना पड़ेगा, अगर तुमको चलना है तो तुम ही कुछ करो, नहीं तो अब क्या कर सकते हैं, अब ट्रांसफ़र हो गया और इतने जल्दी जल्दी तो ट्रांसफ़र होता नहीं है। तो लेकिन इतना वो सब कुछ करती हैं, उनसे बातें। देखो जब हम भगवान के साथ जुड़ते हैं ना, उनके साथ कोई संबंध बनाते हैं, तो हमारा रिश्ता ना एक जिस भी भाव में हम भगवान को पूजते हैं वैसा हो जाता है। अगर हम एक बच्चे के भाव में पूजते हैं, एक सखा के भाव में, तो हम उनसे वैसे ही बातें करने लगते हैं। तो वैसे ही ये भी किया करती थी उनसे laddu gopal से बात। अब भोग लगाती, सब कुछ करती, वो उनसे कहती देखो मैं अपनी तरफ से कोई कमी नहीं लाला तुम्हारे ऊपर कर रही हूँ, जैसे मैं वहाँ तुम्हारी सेवा करती थी वैसे ही तुम्हारी सेवा मैं यहाँ करती हूँ, लेकिन तुम्हारे चेहरे में वो भाव मुझे दिखता ही नहीं है, वो तुम्हारा चेहरा खिला वाला दिखता ही नहीं है, वैसे ऐसा लगता है जैसे तुम बड़े उदास से हो, क्या हो गया है, खूब वो करती। लेकिन सच में उनको ना उनके laddu gopal को उनको अच्छा नहीं लग रहा था यहाँ पे। जैसे इंसान हो, जैसे अपन लोग होते हैं ना, कहीं जाओ तो एकदम से कहाँ अच्छा लगता है, जब कुछ दिन वहाँ पे रहो, कहीं भी हम जाते हैं, कहीं भी चाहे ट्रांसफ़र हो या कि कहीं और घूमने भी जाओ, घूमने वाली बात दूसरी होती है, वहाँ तो हम घूमने जा रहे हैं, लेकिन कहीं किसी के यहाँ जाओ भी ना तो एकदम से वैसे अच्छा नहीं लगता है, जब कुछ दिन रहो फिर अच्छा लगने लगता है। ऐसे ही इनके साथ था और इनके laddu gopal के साथ इनको भी अच्छा नहीं लग रहा था वहाँ पे गुजरात में। अब भाई वृंदावन की बात ही अलग थी, वहाँ पे तो भगवान की भक्ति की लहर ही दौड़ती है गली गली में, राधे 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 राधे, और ये चीज़ गुजरात में थोड़ी थी। तो अब क्या होता है, एक दिन की बात होती है, बताती हैं कि एक दिन ये सोई हुई थी। अब सोते सोते इनको जैसे ऐसे नहीं आधी नींद में कोई होता है। अब ये मंदिर रखी हुई थी, सब कुछ बहुत अच्छे से, ऐसी बात नहीं है कि यहाँ आ गई थी तो उनकी सेवा नहीं हो रही थी, प्रॉपर उसी तरीके से सेवा कर रही थी, सब कुछ हो रहा था। रात में इन्होंने भोग लगा के सुला दिया अपने laddu gopal को, लाला को। अब रात में इनको ऐसे लगे
कि जैसे एक बच्चा रो रहा हो, जैसे ब्रज के बच्चे रोते हैं ना ब्रज भाषा में, वैसे वो बच्चा रो रहा था। मुझको याद आ रही है अपने ब्रज की, मैया मुझे ले चलो, मुझे याद आ रही, ऐसे करके वो एक बच्चा रो रहा है। अब ये एकदम से इनको आ, मतलब जैसे सपना आता है, एकदम से नींद सी नहीं खुलती, तो ये उठ के बैठ जाती हैं। अब ये बाहर जाती हैं, अब बच्चा हो तो रोए, कोई बच्चा नहीं वहाँ पे। अब ये इनको लगता है ये वहम है, सो जाती हैं। फिर अपने दिनचर्या में सुबह उठी, अपने काम में लग जाती हैं, सब कुछ अच्छे से, फिर नहाई धोई, भगवान की अपने लला की पूजा की, सब कुछ श्रृंगार की, सब अच्छे से। लेकिन उनके चेहरे में ना वो छवि उनको दिख ही नहीं रही थी, वो उदास सा उनका चेहरा, वो जो खिलखिलाता सा चेहरा होता, जो उनको भाव मिलता था अपने laddu gopal के चेहरे में, वो चीज़ उनको मिल ही नहीं रही थी। वो समझ रही थी इस बात को कि मेरे लल्ला को यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा है। भाई वो समझती थी कि कहाँ वो ब्रज में रहने वाले, कहाँ वृंदावन में रहने वाले और कहाँ यहाँ गुजरात में आ गए, कैसे अच्छा लगेगा। अब वो करती भी तो क्या करती, इतने जल्दी तो ट्रांसफ़र भी ना होता। अब सब कुछ आके मतलब उनके मन में ये चीज़ थी कि आज सपने में ऐसा लगा, लेकिन अब वो ये लगा कि चलो वहम है। अब दूसरा दिन होता है, रात होती है, हस्बैंड आते हैं, खाना पीना सब कुछ खाते हैं, अपने लल्ला को सुलाती हैं और सो जाती हैं। अब सो जाती हैं, अब फिर वही बात होती है, फिर रात में होती है, सो सोती हैं और फिर वही सपना इनको दिखता है कि एक छोटा सा बच्चा है, रो रहा है। और रोता भी वो बच्चा कैसे है कि ब्रजभाषा में ही रोता है, जैसे छोटे बच्चे ब्रज की बात करते हैं, रोते हैं, वैसे ही वही कि मुझको याद आ रही है, मुझे वृंदावन जाना है, मैया मुझे ले चलो वृंदावन, मुझे वृंदावन की याद आ रही, ऐसे ही करके वो बच्चा फिर रो रहा है। अब इनको फिर एकदम से इनको नींद खुल जाती कि ऐसे कैसे हो सकता है। अब ये तो बड़ी परेशान हो जाती हैं। अब इनको अब एकदम से ऐसे लगता है कि जाऊँ laddu gopal के पास। जब वो laddu gopal के पास जाती हैं, देखती हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे इनकी laddu gopal की आँखों के पास आँसू हो, मतलब पानी की एक झलक सी दिखती है। अब तो ये परेशान हो जाती हैं, ये तुरंत अपने हस्बैंड को उठाती हैं और कहती हैं कि देखो मुझे ऐसे सपना, और कोई एक दिन हो तो चलो मैं मान लूँ, आज दूसरे दिन मुझे ऐसा सपना आया। और अपने हस्बैंड को उठा के ले जाए, बोले कि चलो वहाँ मंदिर के पास चलो, लाला के पास चलो। अब वो हस्बैंड भी उठ के आते हैं, देखते हैं कि उनकी आँखों के पास ना ऐसे आँसू, जैसे पानी की बूंदें, आँसू की बूंदें होती हैं ना, वैसे लगी हो। तो उसके हस्बैंड कहते हैं अरे ऐसे ही है, कुछ पानी वानी तुमने रात में पानी आनी पिलाया होगा तो कुछ ऐसे गिर गया होगा। वो नहीं मानते इस बात को और बोलते हैं कि चल सो जा, तेरा वहम है, ऐसे थोड़ी होता है। और तो वो तो इतने अच्छे भाव से सेवा करती थी, वो तो समझती थी। वो बोली कि नहीं सुनो मेरी बात मान लो, लाला को ना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ, कहाँ वो वृंदावन के रहने वाले कन्हैया जी और यहाँ हम लाला को रखे हैं, उनको कहाँ अच्छा लगे। बोले कि क्या कर सकता हूँ मैं, इतनी जल्दी मेरा ट्रांसफ़र भी नहीं हो सकता, अब बच्चों का एडमिशन भी हो, हो गया है। मैं सोचूँ कि चलो अगर तुम लोगों को मैं वहीं रखूँ और मैं यहाँ कुछ दिन रहूँ, तो ये भी अब पॉसिबल नहीं है क्योंकि उन बच्चों का एडमिशन हो गया है, अब मैं क्या करूँ। अब क्या होता है, और वो कहते हैं कि तेरा वहम है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं। अब क्या होता है कि अब दूसरे दिन फिर वो सब कुछ वही जो भाई जो जैसा चल रहा है वैसे ही। अब शाम को हस्बैंड आते हैं ऑफिस से और फिर खाना पीना, बच्चे सब लोग खाना खाते हैं, ये श्रृंगार करती हैं अच्छे से भगवान का, laddu gopal का माफ़ी मांगती, सब कुछ कहती हैं, उनको समझाती हैं कि लाला देखो हम जा नहीं सकते हैं, अब तुम ही कुछ करो, अब क्या कर सकते हैं हम, कैसे तुमके तुमको वहाँ पे लेके जाएं, वृंदावन लेके जाएं, अब तो यहाँ पे सब कुछ हो गया है, बच्चों का एडमिशन भी हो गया है, नहीं जा सकते हैं लाला, अब यहीं पे रहने की आदत डाल लो। ऐसे करके वो अपने लाला को समझाती हैं। अब इनको तो करना था कुछ चमत्कार। अब तीसरे दिन की बात है ये। अब ये सब कुछ सुलाती हैं, सब कुछ, फिर सो जाती हैं। अब तीसरे दिन क्या होता है कि इनके इनको ना आके इनके हस्बैंड को सपना आता है। सपने में फिर वही जो उनको आया था सपना, उनकी वाइफ को, वही सपना उनके हस्बैंड को आता है। और सपने में भी वही वाक्य, वही शब्द की कि मोको यहाँ अच्छा अच्छो नहीं लग रहा हो, मोको वृंदावन जानो और मोको ले चलो वृंदावन, मोको बिल्कुल अच्छो नहीं लग रहा हो। ऐसे जो वृंदावन की ब्रज भाषा है ना, वैसे करके वो laddu gopal मतलब उनसे बोलते हैं अपने किससे, अपने भक्त से, मतलब उनके हस्बैंड से। अब तो ये उठ जाती हैं, उठ जाते हैं और अपनी वाइफ से कहते हैं यार ये तो सही है जो तू कह रही थी कि इनको अच्छा नहीं लग रहा है laddu gopal को, सच बात है, अब मैं क्या करूं। तो अब ये आते हैं, इनकी वाइफ भी उठती हैं, आती हैं और उनसे हाथ जोड़ती हैं कि प्रभु देखो आप कह रहे हो कि आपको अच्छा नहीं लग रहा है, हमें भी अच्छा नहीं लग रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम आप, आप ही कुछ कर सकते हो, नहीं तो हम कुछ नहीं कर सकते, आप कुछ कृपा करो, हमारा ट्रांसफ़र फिर से वहीं करवा दो, तभी हम आपको वहाँ लेके जा।
सकते हैं। तो अब क्या था, laddu gopal चाहें तो वो तो सब कुछ कर सकते हैं। अब क्या होता है कि एक हफ्ते के अंदर कुछ ऐसी सिचुएशन होती है कि इनका जो ट्रांसफ़र है, इनका ट्रांसफ़र दोबारा से वहीं वृंदावन के लिए हो जाता है, वृंदावन के पास मथुरा के लिए हो जाता है। अब ये तो सब कुछ चमत्कार था, ये तो laddu gopal की कृपा ही थी। अब ये सब समझ जाते हैं इनकी हस, ये हस्बैंड और ये वाइफ की सच में इनको laddu gopal को यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा था, ये तो बहुत खुश हो जाते हैं। और है तो ये इनका ट्रांसफ़र हो जाता है, ये वापस जाने की तैयारी करने लगते हैं। और इनके बच्चों का भी जो एडमिशन हो गया था वो भी भगवान की कृपा से, laddu gopal की कृपा से वहाँ पे मथुरा में इनके बच्चों का एडमिशन हो जाता है। अब ये अपने ब्रज में पहुँच जाते हैं laddu gopal. तो ऐसे होते हैं laddu gopal, चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं अगर आप उनके ऊपर विश्वास के साथ, भरोसे के साथ, उनकी श्रद्धा से, भक्ति से, अपने भाव से अगर आप उनकी पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, तो वो जो चाहे वो सब कुछ करवा सकते हैं। बस आप उनके ऊपर विश्वास रखो, भरोसा रखो, आपको उनको जहाँ रखना होगा ना वहाँ रखेंगे। तो ऐसी होती है हमारे laddu gopal की कृपा कि वो चाहें तो वो कुछ भी कर सकते हैं, नामुमकिन को भी मुमकिन कर सकते हैं। कब? जब आपको उन पर भरोसा होगा, जब आप उनके ऊपर सब कुछ छोड़ देंगे कि अब आप जानो, तो वो जो चाहें वो कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।